नमस्कार दोस्तों गेट सक्सेस्टू पोट्शन के एक और न्य वीडियो में आप सभी का सकते दोस्तों आज की वीडियो हम देखने वाले है जनरल अवेड़नेस यानि के आपके सामाने अध्यन के 40 most important questions अब जनरल अवेड़नेस में आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट आते है History है, Geography है, Economics, Quality, Science, Current Affairs, Computer और छोटे मोटे और बी कई टोपिक्स तो जनरल अवेड़नेस में इतने सारे टोपिक्स आपके आते हैं और जो हम 40 questions के आज बात करने वाले हैं ये आपके सभी exams में यूज़ होंगे बेसिकली जैसे की Railway बगरे के अभी आपके exam में NTP से और Group D के इनमें खासतर आपके लिए बहुत important question है तो start करते हैं आज का वीडियो और वीडियो के लाश में अपना score जरूर बताना पहला question, कौन से देश, पाग, जल्ड, अम्रू, मद्दे से जुड़े हुए हैं चार option आपके सामने, 4 से 5 सेकिंड का time ले लीजिए और अंसर सोच के रखिए फिर मापको इसका अंसर बता दूँगा पहले का आपका जो correct option है वो SC वाला, भारत और स्रिलंका और यह जो basic लिए है पाग, जल्ड, अम्रू, इसे पाग, स्ट्रेट भी कहते हैं दूसरा कोशन, किस नदी को बंगाल का शोक नाम से भी जाना जाता है कौन से नदी है वो, दामोदर नदी बी option आपका यहां से correct हो जाएगा सलते हैं आज के तीसरा कोशन की और, केंदरी चावल अनुसंधान संस्तान कहां पेस्तित है कहां पे दोस्तों, कटक में डी option आपका यहां पे correct हो जाएगा, कटक जो कि आपका है ओडिसा में चौता कोशन, शिप किला दर्रा, यह जो शिप किला दर्रा है, यह कहां पे स्तित है यह आपको बताना है दोस्तों, यह है बेसिकली हिमाचल प्रदेश में, बी option आपका यहां से correct हो जाएगा चलते हैं हमारे पांचवे question की और, मैं जिनी देखा किन दो देशों के मद्दे की सिमा रेका है उन दोनों देशों का नाम बताईए फटावर्ट से तो क्या होगो दोस्तों, आपका पांचवे का correct option एवाला जर्मनी एवम फ्रांस इनके मद्दे की जो सिमा रेका है, उसे मैं जिनी रेका का जाता है चटा question, हवाई जाहाज, प्राइक किस मंडल में उड़ते हैं तो किस मंडल में उड़ते हैं, समताप मंडल, सी option आपका यहाँ से correct हो जाएगा चलते हैं, आज के 7 कोशिन की और के निमनों में से विशुप्त रेका किस देश से होकर गुजरती है बेसिकली जो आपकी equator है, कौन से देश से होकर गुजरती है इन चारों में से वो आपको यहाँ पर बताना है तो यहाँ पर जो आपका correct option मनता है दोस्तों, वो बनेगा C वाला ब्राजील आठवा कोशन समिधान के अनुसार, तिरंगे की लंबाई एवाम चोड़ाई के बीच का अनुपात कितना होना चाहिए आठवेक आपका correct option है दोस्तों, वो है A वाला 3 ratio 2 इस अनुपात मोहना चाहिए आपका 3 अनुपात 2 में तो यह आपका correct option हो जाएगा A वाला नौवा कोशन राज्य सभा का अध्यक्ष कौन होता है तो कौन होता है दोस्तों उपराश्ट अपती होता है यानि के D option आपका यहां से correct हो जाएगा दस्तों कोशन राज्य सभा द्वारा लोग सभा को धन विदेख कितने समय में लोटा दिये जाने चाहिए कितने दिनों का समय होता है वो आपको बताना है क्या होगा correct option 14 दिन यानि के B option आपका यहां से correct हो जाएगा दस्तों का B ग्यारवे कोशन के बात करते हैं कि वर्ष 2018 की Fortune India 500 यह 500 लिखावा है कि overall सूची में शेश स्थान पर कौन सी कंपनी रही दोस्तों 11 वे का आपका correct option हो जाएगा option नमबर B Indian Oil Corporation इस कंपनी का पहला स्थान रहा था इसके अंदर Fortune India 500 की जो सूची जाएगी की थी वर्ष 2018 की दोस्त नमबर पर थी आपकी Reliance Industries फिर आपके जो ONG है ONGC है टाटा मोटर्स है और भी काफी कंपनी इस थी तो यह हो गया इसका अंजर 12 आकोशन इलहबाद उच नयाले की स्थापना कब हुई थी तो कब हुई थी दोस्तों 1866 में से ओप्शन आपका यहां से करेट हो जाएगा यह हुई थी 11 जून को 11 जून 1866 यह इसके exact date है 13 आकोशन बिहार विदान सभा की सदस्य संख्या कितनी है यहनि कि उसमें कुल सदस्य है उनके संख्या बतानी है आपको तो कितनी है दोस्तों बिहार विदान सभा में सदस्यों की संख्या 243 यहनि कि C आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा चलता है 14 जून की ओर के विद्ट्य आपात प्रतम बार कितने दिनों के लिए या कितने दिनों तक लगाया जाता है तो जो विद्ट्य आपात है वो प्रतम बार लगाया जाता है दो मा के लिए 14 का आपका यह ओप्शन करेक्ट हो जाएगा 15 कोशन के प्राचीन काल में किस जन्पद की राजदानी उज्जेन थी तो किसकी दोस्तों अवंती की डी ओप्शन आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा 14 कोशन विदेशी आत्रियों को सही काला नुक्रम में बताना है यानि कि जो विदेशी आत्री इत्यास में भारत आये थे उनका सही आपको काला नुक्रम बताने नी के सबसे पहले को आना आया था उसके बाद और उसके बाद यहां पर बेसिक लिए आपको तीन नाम देखने को मिलेंगे थॉमस रो, हैंसांग और इच सिंग अब आपको यह बताना है कि इन तीनों से सबसे पहले को आना आया उसके बाद और उसके बाद को आना आया आपको जो correct option होगा वो दोस्तों एवाल हो जाएगा वहनसांग सबसे पहले आया था फिर उसके बाद इस सिंग और उसके बाद धॉमस रो तो ये करेक्ट इनकी सिरीज है सत्रमा कॉशन भीम बेट का गुफा है कहां पे स्थित है तो दूसरों ये स्थित है मद्य परदेश में सी ओप्शन आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा मद्य परदेश का एक जिला है राय सेन मैं आपको नाम बता देदा हूँ राय सेन एक वहां का जिला है वहां पे ये गुफाएं जो है स्थित है अठारों कॉशन शान्ति निकेतन की स्थापना किस ने कीती तो किस ने कीती दोस्तों रविंदर नाट टेग और ने यानि के सी ओप्शन आपका यहां से करेक्ट होगा चलते हैं अमने से कोशन की ओड़ के भारत एक खोज पुस्तक के लेखक कौन है ये एक इधियास की किताब थी भारत एक खोज अब इसके लेखक कौन थै यहां आपको बताना है तो इसके लेकर थे दोस्तों जवाल लाल नहरू यानि के बी ओप्शन आपका यहां से करेक्ट होगा चलते हैं आज के बीस वेकुशन की और के वह कौन सा प्रसम भारतिय था जो ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुआ था तो दोस्तों वो थे दादा भाई नोरो जी जो की प्रसम भारतिय थे जो ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुए थे चलते हैं आज के 21 कुशन के और के कॉंग्रेस का प्रसम अधिवेशन कब हुआ और कहां हुआ यह दोनों चीज आपको यहां पर बतानी है ओप्शन देखे बता दीजिए कब हुआ था दोस्तों यह 1885 में हुआ था बंबई में और दूसरा आदिवेशन हुआ था 86 में कलकता में तीसरा हुआ था मडरास में 24 हुआ ऐलाभाद में 25 और इसके बाद चलते ही रहते हैं काफी सार हुए थे, 40 प्लस हुए थे, यहाँ पे अधिवेशन, और यह जो था, प्रथम वाला, 1885 वाला, बंबई वाला, इसके जो अध्यक्स थे, वो थे, व्योमेश चंदर बनर जी, 22 कोशन, नोबेल म्यूजियम, विश्व में कहां पे स्थित है, तो दोस्तों, यह स्थित है, स्टॉक होम में, C आपका यहाँ से, करेक्ट हो जाएगा, चलते हैं, 23 कोशन की और के, O N G C का मुख्याले कहां पे है, तो दोस्तों, यह है, देहरादून में, यह आपका यहाँ से, करेक्ट हो जाएगा, आपने हाली में 2018 के अंदर लास्ट में, न्यूस सुनी होगी, कि इसका जो मुख्याले है, वो देहरादून से दिल्ली शिफ्ट करने की बात कही गई थी, लेकिन हुआ नहीं था, तो इसलिए यह करेंट का भी एक अच्छा कोशन बनता है, तो करेंट के जो इवेंट्स होते हैं, उनमें अगर पहले का भी कोई कोशन मनता है, तो वो आपके एक्जाम में आ सकता है, तो 23 का आपका A उप्शन करेंट हो जाएगा, 24 कोशन के राश्ट जंडा, अपनाने वाला प्रतम देश कौन था, 24 का गरेंट ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, डैनमार्क, बी ऑप्शन आपका यहां से एक गरेंट हो जाएगा, चलते हैं 25 कुशन के और के वह भारती गेंदबाज, जिसकी अंतराश्टी क्रिकेट में गेंदबाज जी पर, ICC ने 8 जनवरी 2019 को प्रतिबंद लगा दिया था, तो उस गेंदबाज का नाम बताईए फटावट से, कौन सा है वो गेंदबाज, अंबाती राइडू, जिनका हाल इमें जो गेंदबाजी का जो एक्शन है, वो संदिक्त पाया गया था, और इनकी गेंदबाजी पर एक बार के लिए प्रतिबंद लगा दिया है, ICC ने 2019 में, जनवरी 2019 में, चलते हैं, 26 कोशिन के और कि किस देश के सरकार ने एक ऑनलाइन पोल के आधार पर, गन्ने के रस को अपना राष्ट जूस, यानि के नैशनल जूस, जनवरी 2019 में गोशिट किया, तो उस देश का आपको नाम बताना है, या आपके करेंट के कोशिन चल रहे हैं अभी, तो वो कौन सा देश है, पाकिस्तान D-Option आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा, चलते हैं, 27 कोशिन के और के, वर्ल्ड स्टील एसोशियेशन द्वारा, जनवरी 2019 में, जारी वैश्विग रिपोर्ट के नुसर, स्टील उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा अस्तान है, तो भारत का अस्तान है, दूसरा C option आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा, 28 कोशन, इसरो द्वारा कलाम सेट V2 तथा माइक्रो सेट R, उपग्रहों का सफल परिक्षन, 24 जनवरी 2019 को किस प्रक्षेपण यान की मदद से किया गया, तो उस प्रक्षेपण यान का नाम बताईए, तो वो है दोस्तों, PSLV C44, यह ओप्षन आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा, आगे चलते हैं, 29 कोशन के और के प्रदानमिंटी नेरेंदर मोदी ने, गुरु गोविन सिंग की जैनती के अफसर पर, कितनी राशी का स्मरती सिक्का, 13 जनवरी 2019 को जारी किया, तो कितना रुपे का सिक्का जारी किया था, 350 का, ठीक है, से यह ओप्षन आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा, चलते हैं, आज गे 300 कोशन के और के पूरी तरह से भारत में बनी देश की पहली, सेमी हाइ स्पीड रेल गाड़ी, जिसे कहते हैं, तो आपने देखा योगा करेंट में न्यूज ओगे रहे में, वंदे भारत एक्सप्रेस, बी ओप्षन आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा, तो ट्रेन अठारा का जो नाम है, उसे वंदे भारत एक्सप्रेस नाम से जाना जाएगा, 31 कोशन के रेश्यम कीट पालन का अध्यान क्या गया लाता है, तो दोस्तों यह कहलाता है सहरी कल्चर, यह ओप्षन आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा, 32 कोशन के समवेक का ऐसा ही मात्रक क्या है, द्यान से देखिए, चारों आप्षन आपके सामने दे रखे हैं, ऐसा यूनिट बतानी है आपको समवेक की, तो यहां से करेक्ट आप्षन क्या हो जाएगा, केजी मीटर पर सेकेंड, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, इसका मात्रक के यानिके ऐसा यूनिट है, चलते हैं, तो वो है दोस्तों कारें, यह एक अदिश राशी है, बाकी जो वेग है, बल है, तौरण है, यह सदिश राशी है, ठीक है, तो इस टाइब के कोशन भी कई बार आपको एक्जाम में आ जाते हैं, तो अदिश और सदिश, अलग से आप पढ़ सकते हो, चोंतिसों कोशन के अवगादरो संख्या, यानिके जिने अवगादरो नमबर भी कहते हैं, का आंकिक मान कितना है, तो वो हो जाएगा, आपका D option प्रेट हो जाएगा, यह है दोस्तों, 6.023, multiply by 10 to the power 23, पुशन के और के यूरिया को सोडा लाइम के साथ गर्म करने पर कौन सी गैस पराप्त होगी, उस गैस का नाम बताईए, तो कौन सी गैस पराप्त होगी दोस्तों, अमोनिया, बी option आपका यहां से एकरेट हो जाएगा, विटामिन B5 को अन्य किस नाम से जानते हैं, किस नाम से जानते हैं दोस्तों, नियासिन, यानि कि यह option आपका यहां से एकरेट हो जाएगा, 36 का यह option करेट है, 37 कोशन के किस हार्मोन के अल्प स्रावन से बचपन में शरीर वरद्धी रुक जाती है, तो वह है दोस्तों, यह option करेट हो जाएगा आपका यहां पर, सेमेटो, ट्रॉफिक, यह एक हार्मोन ऐसा है जिसका अल्प स्रावन यानि के कम अगर यूज होता है, बचपन में अगर कम हात्रा में शरीर में मिलता है, तो यह हो जाता है आपका शरीर की जो वरद्धी है वो रुक जाती है, अगर अत्यदिक श्रावन यानि के ज़्यादा अगर यह पाया जाता है बचपन में, बच्चों में, तो क्या होता शरीर टेड़ा मेड़ा हो जाता है तो याद रखना important आपका ये हार्मोन है 38 कोशिन के बार भी पंचवर्ची योजना में चालू खाते का जो घाटा है उसका लक्ष कितना रखा गया कौन सा option करेट होगा आपका स्रीवाल हो जाएगा 2.9% ठीक है इतना लक्ष रखा गया था 2.9% चलते हैं आज के 49 कोशिन के ओर के रेल मंतराले के अधीन आने वाले सारुजनिक शेत्र के उपक्रम रेल विकास निगम लिमिटेड आर वी एनल की सापना कब हो थी कब हो थी दोस्तों इसके सापना 2000 तीन में B option आपका यहां से करेट हो जाएगा 40 कोशिन के IBM का पूर्ण रूप क्या यानि के फुल फॉर्म क्या है क्या है दोस्तों यहां पे इसका फुल फॉर्म सी वाला उप्शिन करेट हो जाएगा इंटरनेशनल बिजनस मशीन तो आज के 40 कोशिन जर्नल अवेजनस यानि के जीकी कह सकते हैं जिसमें आपके सबी सब्जेक्ट इंक्लूड कर दिया गया है क्या आपका स्कोर कमेंट करके जरूर बताना और ऐसे ही वीडियो चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बैल आगन को क्लिक जरूर करना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए तो लोगसों धन्यवाद मिलते ने एक वीडियो में